Hello everyone, good morning. तो कैसे हैं आप लोग? चलिए आज ही क्लास में हम लोग स्टार्ट करते हैं एक नया टॉपिक, एक नया चैप्टर जो आपको अलजेब्रा के अंदर आता है। आपको हम Class 10 से जो अलजेब्रा स्टार्ट किए थे, जिसमें आपको हम पहला टॉपिक बता दिए पॉलिनोमियल्स, वो कंप्लीटेड हो गया। और आज ही क्लास हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Linear Equations In Two Variables। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस बनता है। और समझिए कि मैथ में तो इक्वेशन के बिना तो मैथ में कहीं आ, कोई क्वेश्चंस बनता ही नहीं है। मैक्सिमम आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस में क्या होता है कि इक्वेशन यूज करना होता है, होता है ना, आप वहाँ यूज करते हैं। तो इक्वेशन सॉल्व करना तो आप पहले भी ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको हम Linear Equations In Two Variable को थोड़ा सा डिफाइन कर देते हैं, आप इसको थोड़ा समझने की कोशिश करिए। देखिए आपको यहाँ पे ये जो वर्ड दिख रहा है ना, ये जो वर्ड दिख रहा है आपको इसी को समझना है पहले, और इसका जो डिफिनीशन है और इसका जो, जो भी इसका जो आपको एक्सप्लेनेशन है, ये सब इसी यहाँ पे जो ये टोटल आपको फाइव वर्ड्स लिखा हुआ है ना, सब इसी में छुपा हुआ है, टोटल इसमें क्लियर है आपको, ठीक है ना। बस आपको थोड़ा सा क्या है कि आपको इक्वेशन आना चाहिए। तो इक्वेशन देखिए आपको दो चीज होता है, एक होता है इक्वेशन, इक्वेशन और एक होता है आपको इन इक्वेशन। क्या होता है? In equation. देखिए इक्वेशन इधर भी है लेकिन इसमें I N लगा हुआ है। तो इक्वेशन मतलब इसमें स्टेटमेंट ऑफ इक्वालिटी होगा। इसमें क्या होगा? स्टेटमेंट ऑफ इक्वालिटी, मतलब इसमें दो क्वांटिटीज जो होगा ना, इसमें दो क्वांटिटीज होगा अगर, तो वो दोनों क्या होगा आपको इक्वल, इक्वल दिखाया जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ सपोज एक एक्स है और यहाँ क्या है वाई है, तो एक्स इक्वल टू वाई हो गया। सपोज अगर यहाँ पे अगर राम है तो राम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, श्याम हो जाएगा। देखिए अब ये किस किस बेस पे राम श्याम इक्वल है वो मैंने नहीं बताया। अगर मान लीजिए सपोज वेट के अकॉर्डिंग, वजन के अकॉर्डिंग राम अगर 50 केजी का है तो श्याम भी 50 केजी का होगा, क्योंकि ये दोनों इक्वल दिख रहा है, ठीक है। तो बीच में जब ये, ये इक्वल का सिंबल दिखेगा मतलब वो इक्वेशन हो जाएगा, पहचानने का यही तरीका है इक्वेशन का। तो statement of equality is called an equation, ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन हो गया। अब देखिए अगर यहीं पे इसको थोड़ा सा अलग ढंग से समझे तो ये इन इक्वेशन को कैसे समझेंगे। अगर मान लीजिए यहाँ पे एक्स है और ये वाई है, अगर इन दोनों में इक्वेशन अगर ये इक्वल नहीं है, अगर ये एक्स वाई इक्वल नहीं होगा तो क्या होगा, एक्स वाई अगर इक्वल नहीं हुआ तो क्या होगा, या तो वो स्मॉलर होगा, इन दोनों में से कोई एक छोटा बड़ा होगा। तो मान लीजिए हम एक्स को इधर कर सकते हैं, तो क्या है, इसको क्या पढ़ेंगे, X is greater than Y, या आप इसको आ, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं y is less than x, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ इक्वालिटी नहीं बन रहा, यहाँ पे बन रहा है स्टेटमेंट ऑफ इनइक्वालिटी, तो ये बन गया इनइक्वेशन। बात समझे कि नहीं? जब कोई चीज़ छोटा बड़ा हो जाए ना तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपको इनइक्वेशन हो जाएगा। तो इक्वेशन और ये इनइक्वेशन है। तो फिलहाल तो अभी हम लोग इक्वेशन को पढ़ेंगे। अगर राम श्याम वाला देखें, अगर मान लीजिए राम का वजन, अगर राम का वजन 60 केजी हो जाता है और श्याम का वजन मान लीजिए 50 केजी हो जाता है, तो क्या करना होगा कि Ram is greater than the weight of Ram is greater than the weight of Shyam. इस तरह से आप लिख सकते हैं, होगा कि नहीं होगा? तो होप कि आपको equation and, and in equation में जो है आपको, आ, थोड़ा सा डिफरेंस आपको बताया है। सॉल्यूशन ऑफ मेथड्स मैंने अभी नहीं बताया, ठीक है। आपको इसका जो सॉल्यूशन होता है ये आपको इन इक्वेशन का जो होता है ये आप, आ, अगले क्लास में पढ़िएगा, एलेवेंथ क्लास में आता है, ठीक है। ये अभी जरूरत नहीं होता, लेकिन सिर्फ आपको डिफरेंस समझना था, अभी आपको हम बता दिए, जितना जरूरी है उतना मैंने बता दिया, ठीक है। बाद में कि अभी हम लोग समझेंगे कि इक्वेशन तो आप समझ गए, अब इक्वेशन अलग-अलग टाइप का इक्वेशन होता है, ठीक है। ये वीडियो में आपको टोटल कंप्लीट आपको हम इक्वेशंस का टोटल जो झंझट होता है ना वो दूर करना चाहते हैं, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो इक्वेशन जो होता है यहाँ पे, <clears throat> तो ये इक्वेशन को ही फिलहाल अभी हम लोग देखेंगे और कितने टाइप का इक्वेशन बनता है। तो इक्वेशन बनाने के लिए यहाँ पे हम लोग इनफाइनाइट टाइप का इक्वेशन बन सकता है, बहुत तरीके का बन सकता है, ठीक है। लेकिन उतना तो नहीं ना पढ़ना है, तो क्या है एक लिमिट में पढ़ेंगे हम लोग, लिमिटेड ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं आगे, ओके। कत्ते बजेंगे, शांत रहना। तो चलिए अब देखिए आपको हम कैसे समझाते हैं यहाँ पे। आ, ये जो लीनियर इक्वेशन है, देखिए आपको पॉलिनोमियल बताए थे तो पॉलिनोमियल का टाइप बताए थे, उसमें आपको हम लीनियर पॉलिनोमियल बताया था ना। देखिए आप थोड़ा सा समझिए, और यहाँ पे जो है टू वेरिएबल्स है, दो वेरिएबल्स। सबसे पहले आपको हम बताने जा रहे हैं अभी क्या लीनियर इक्वेशन, क्या linear equation in one variable, क्या वन, वन वेरिएबल, एक वेरिएबल वाला। देखिए इक्वेशन तो इक्वेशन तो होगा ही, क्या होगा इक्वेशन मतलब बीच में जरूर वो स्टेटमेंट ऑफ इक्वालिटी बनेगा, लेकिन उसमें जो वेरिएबल होगा उसमें क्या होना चाहिए, एक ही वेरिएबल होना चाहिए। तो जैसे देखिए आप थोड़ा सा एग्जाम्पल को समझिए, डिफाइन करना तो बहुत ही सिंपल है, डिफाइन करना क्या है बहुत सिंपल है, वो एक, उसका एक जनरल फॉर्म जो होगा ना जनरल फॉर्म जो होगा उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होगा उसी को डिफाइन कर देंगे। तो डिफाइन करना बहुत सिंपल है, लेकिन आपको सिर्फ क्या है ना कि बच्चा सब कंफ्यूज कहाँ होता है, आइडेंटिफाई करने में। कहाँ पे? आइडेंटिफाई करने में। अगर आप आइडेंटिफाई कर लिए तो डिफाइन करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो जाएगा। क्या बताया मैंने? अगर आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आप उस चीज़ को डिफाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप समझ गए तो डिफाइन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए वन वेरिएबल, तो वन वेरिएबल मैंने ले लिया, सपोज ये एक्स ही है तो एक्स ले लिया। अब देखिए यहाँ पे लीनियर है, तो लीनियर का मतलब क्या होता है? लीनियर का मतलब होता है आपको डिग्री, डिग्री एक होता है। क्या होता है? लीनियर मीन्स डिग्री एक। तो यहाँ भी लीनियर है, यहाँ भी क्या लिखा हुआ है? लीनियर है। तो लीनियर मीन्स डिग्री एक मीन्स क्या हो गया? Highest power of the variable is one होना चाहिए। तो यहाँ पे एक्स का पावर वन है, है ना। अगर मान लीजिए x is equal to five कर देते हैं, ठीक है, तो यही तो हो गया। देखिए बीच में आपको इक्वल है तो ये इक्वेशन हो गया, हो गया ना, ये इक्वेशन हो गया। और जब ये इक्वेशन हो गया तो किस तरह का इक्वेशन हुआ? अरे इसमें वन वेरिएबल तो मतलब एक वेरिएबल हो गया, और साथ ही साथ वेरिएबल का पावर क्या है? एक है, मतलब डिग्री एक हो गया तो लीनियर हो गया। तो ये जो हो गया ना, ये जो एग्जाम्पल हुआ, this is the example of linear equation in one variable. ये क्या हुआ? ये जो एग्जाम्पल हुआ ये हुआ linear equation in one variable. देखिए इसी चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर फाइव को आप एल एच एस में ला लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव, इधर कुछ नहीं बचा तो जीरो हो गया। तो इस तरह से ये भी देखिए आपको ये ऊपर वाला और ये दोनों ही इक्वेशन सेम है, इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों इक्वेशन सेम है, बट दोनों का फॉर्म अलग अलग है, दोनों का फॉर्म अलग अलग है। बहुत सारा क्वेश्चन आपको ऐसा मिलेगा जिसमें दे देगा क्वेश्चन, कह देगा कि इसको आप आ, इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, जनरल फॉर्म होता है, उसमें आप कन्वर्ट करिएगा। तो देखिए सबसे पहले तो आपको हम ये बता दें कि लीनियर इक्वेशन का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो क्या होता है आपको, a x plus b is equal to zero. क्या होता है? देखिए इसको डिफाइन आप ऐसे ही करिएगा, an equation of the form a x plus b is equal to zero where where a and b belongs to real number, where a and b are real number, ऐसे ही बोल सकते हैं। साथ ही साथ such that a does not equal to zero is called a linear equation in one variable. ठीक है, आपको हम जब इसका डेफिनेशन लिखेंगे ना तो उसी में आप इसको भी लिख लीजिएगा आगे, उसको चेंज करके, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे यहाँ कंडीशन को समझ लीजिए कि ए और बी का वैल्यू जो है ना आपको रियल नंबर होगा, तो रियल नंबर आपको पता है, मतलब आपको अगर एग्जांपल ले तो two x plus five is equal to zero, ठीक है, आ, तो इसका इसको और ले ले तो थ्री एक्स और minus eight is equal to zero. अब देखिए ये जरूरी नहीं कि आप एक्स ही ले सकते हैं, यहाँ पे लीनियर इक्वेशन इन एक्स है, ये वाई भी वाई में भी ले सकते हैं। अगर आपको लेना है तो देखिए जैसे कि रूट टू वाई माइनस यहाँ पे three is equal to zero, तो यहाँ देखिए यहाँ पे ये जो y है ना तो y के पावर एक है। अभी अभी ये क्या दिख रहा है आपको, जब डिग्री वन होता है तो ये हो जाता है लीनियर, लेकिन ये अगर कह रहा था आपको a, a के जगह पर ना रूट टू है ये, ये रूट टू कहाँ पे है, रूट टू आपको ए के जगह पे है, तो ए एक रियल नंबर है तो ए का वैल्यू रूट टू भी हो सकता है, ठीक है। तो root two y minus three ये हो गया आपको किसका एग्जाम्पल, आपको किसका, ये linear equation in one variable का। देखिए इसमें एक कंडीशन और है कि a does not equal to zero. क्यों? क्योंकि अगर ए का वैल्यू जीरो हो गया तो एक्स वाला टर्म्स ही जीरो हो जाएगा, और जब एक्स वाला टर्म्स जीरो हो गया तो क्या, क्या वो उसमें वेरिएबल बचेगा ही नहीं, तो कहाँ से ये linear equation in one variable बचेगा, ठीक है। तो होप कि आप इसको समझ गए हैं। तो चलिए आज का जो हम लोग का मेन टॉपिक है थोड़ा इस पे देखते हैं, ठीक है, ओके ओके। तो इसको जो है ना, इसी को थोड़ा सा आपको हम डिफाइन कर देते हैं, लिख देते हैं, फिर आपको समझा देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, linear equation in two variable मतलब इक्वेशन होगा जिसमें दो वेरिएबल्स होगा और उसका वेरिएबल का डिग्री एक होगा, तब जाकर वो लीनियर होगा, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए तो इसका लिखेंगे एन इक्वेशन, क्या, an equation of the form, of the, of the form मतलब किस रूप का, कैसा दिखना चाहिए, तो an equation of the form a x plus b y plus c is equal to zero, a x plus b y plus c is equal to zero, where, where condition तो जोड़ना ही पड़ेगा, where a b c are real number, real numbers, real numbers such that, such that किस तरह से कि a, a does not equal to zero comma b does not equal to zero. देखिए वहां पे आपको वन वेरिएबल वाला में सिर्फ a does not equal zero क्योंकि उसमें एक्स ही के साथ ए था, लेकिन यहाँ वाई के साथ बी भी है, है ना। तो इसमें हम ए भी जीरो और बी भी जीरो नहीं होना चाहिए, दोनों ही जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर दोनों में से कोई भी अगर एगो जीरो हो गया तो एगो अगर हट जाएगा तो बताइए इसमें एक ही वेरिएबल बचेगा, लेकिन किसका डेफिनेशन हम लिख रहे हैं, टू वेरिएबल वाला उसका, ठीक है। तो यहाँ पे an equation of the form a x plus b y plus c is equal to zero where a b c are real numbers, ठीक है, such that a does not equal to zero, b does not equal to zero, is called, is called, is called linear equations, linear equations in two variables, ठीक है, linear equation in two variables. Hope कि आपको ये चीज क्लियर हो गया होगा, ठीक है। देखिए इसका बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। देखिए आपको अगर एक चीज और यहाँ पे लिख सकते हैं, अगर आपसे कोई पूछा जाता है, पूछ देते हैं कि what is the general form of linear equation in two variables, तो आपको बताना है सिंपल सी बात कि the linear, the general form of linear equation in two variable is equal to a x plus b y plus c is equal to zero वेयर कंडीशन में जोड़ दीजिएगा A B C are real numbers such that a does not equal to zero and b does not equal to zero, क्योंकि आपको ये फॉर्म बोलने के बाद कंडीशन को मत छोड़िएगा, बिना कंडीशन का ये काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स में अगर आप ले लीजिए तो two x plus three y is equal to eight. अब कहिएगा सर ये तो इस फॉर्म में है नहीं, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे तो सी की जगह कुछ नहीं दिख रहा। अरे कुछ नहीं दिख रहा है ना, आपको दिखेगा, थोड़ा देखिए इधर, इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इस टू एक्स को ऐसे रहने दीजिए, प्लस थ्री वाई ऐसे ही रहेगा, एट को इधर रिवर्स कर लेंगे तो एट को ऐसे रिवर्स कर लेंगे ना तो is equal to zero हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब देखिए फिर भी अगर आपको इस फॉर्म में नहीं दिख रहा तो थोड़ा सा ऐसा कर लीजिए, two x plus three y और आपको क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस डाल करके एट को ब्रैकेट में डाल लीजिए is equal to zero. अब देखिए आपको यहाँ पे ए बी, अब यहाँ पे अगर कंपेयर करिएगा A x plus B y plus C is equal to zero, तो देखिए यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से आपको ए का वैल्यू दो निकलेगा, आएगा कि नहीं आएगा, A is equal to two. On comparing, देखिए ये चीज़ें आप क्लास नाइन्थ में पढ़े थे, ठीक है, फिलहाल आपको हम थोड़ा सा रिवाइज करवा रहे हैं क्योंकि इसका जरूरत आपको पड़ेगा यहाँ पे भी। तो इसको अगर कंपेयर करके आपको ए बी सी का वैल्यू बताएं तो ए का वैल्यू टू, बी का वैल्यू क्या निकलेगा आपको थ्री निकल जाएगा, और सी का वैल्यू क्या निकल जाएगा आपको माइनस एट निकल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये हमने लिखा था एग्जाम्पल्स, लेकिन इसको कन्वर्ट कर करके आप इस तरह से उसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पहला एग्जाम्पल्स हो गया। देखिए दूसरा एग्जाम्पल्स की बात करें तो मान लीजिए यहाँ पे अगर ये आ, क्या है, अगर ये हो गया रूट टू एक्स, ठीक है, रूट टू एक्स plus three y is equal to क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है, is equal to zero इतना है, तो कोई बात नहीं, यही रह जाएगा। इसको आप थोड़ा सा कन्वर्ट करिएगा तो बस ये तो ऐसे ही रह जाएगा ना, root two x plus three y three y plus zero is equal to zero लिख सकते हैं। सी का वैल्यू जीरो हो जाएगा, ए का वैल्यू रूट टू हो जाएगा और बी का वैल्यू थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो मेन is examples है, कितने सारे एग्जाम्पल्स लिखेंगे, इतने सारे चीज़, तो अब आप एग्जाम्पल्स लिखना भी समझ जाइए होइएगा। अब देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर सिर्फ और सिर्फ एक ये सेकंड एग्जाम्पल्स हो गया, ये पहला एग्जाम्पल्स हो गया, थर्ड एग्जाम्पल्स की बात करें, अगर मान लीजिए आपको आ, कि इस तरह से दे दिया जाएगा, x बराबर y दे दिया जाएगा, तो देखिए ये भी linear equation in two variables है, it is a linear equation in two variables. यहाँ पे दो वेरिएबल दिख रहा है ना, तो यहाँ पे क्या करेंगे, अगर मान लीजिए x को इधर y को इधर ला ले तो x minus y equal to zero हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अगर आपको कह देगा कि इसको इस इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए, तो सिंपल सी बात है, x plus यहाँ हो जाएगा आपको क्या माइनस वन वाई, होगा कि नहीं होगा, देख लीजिए इस तरह से।
लिख सकते कि नहीं लिख सकते हैं, आपको माइनस वन दे दीजिए। और नहीं तो दूसरा तरीका ये भी है लिखने का यहाँ पे कि आप यहाँ से इसको प्लस डालने के बाद सीधे ब्रैकेट में क्या दीजिएगा, माइनस वन दीजिएगा। लेकिन सबसे अच्छा वही था क्योंकि कंपेयर करिएगा ना आपको, तो यहाँ पे माइनस वन दे करके वाई दे दीजिए और यहाँ प्लस डाल के जीरो is equal to zero, तो ए का वैल्यू तो यहाँ से निकल जाएगा वन, क्योंकि एक्स का कॉफिशियंट नहीं कुछ है तो वन हो जाएगा, बी का माइनस वन हो जाएगा और सी का वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको हम कंप्लीट बताएं linear equation in two variable के बारे में, तो होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसके सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है। तो सॉल्यूशन क्या होता है उसके लिए अगले वीडियो का आप लोग वेट करिए। तब तक के लिए थैंक you.